हमारे 40 दिन के स्पोकन English कोर्स में आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम English को बिल्कुल बेसिक लेवल से सीख रहे हैं और ये हमारा 40 दिन का कोर्स होने वाला है। और आज का जो दिन है, आज का दिन है हमारा ट्वेल्थ डे। आज हम कर रहे हैं tenses. आज हमने tenses स्टार्ट करने हैं और हर एक tense के लिए हम एक दिन लेने वाले हैं। और एक वीडियो हमने ऐसे भी बनाई है जिसमें हमने एक ही वीडियो में बारह के बारह tenses इंक्लूड किए हैं, सिखाए हैं। बट कई बार एक वीडियो में बिगिनर्स के लिए सारे tenses को अच्छी तरह से सीखना पॉसिबल नहीं हो पाता, इसलिए हम आज हम इस कोर्स में हर एक वीडियो हम लाने वाले हैं, नेक्स्ट ट्वेल्व वीडियोस, जिसमें हम हर एक वीडियो में एक अलग tense हम सीखने वाले हैं, ताकि आपको tenses सीखने के लिए किसी तरह की डिफिकल्टी ना लगे। और आज हम ये सीखने वाले हैं कि tenses होते क्या है। देखिए, tenses होते हैं काल। हम पास्ट की बात करते हैं जिसे हम पास्ट tense कहते हैं। हम प्रेजेंट की बात करते हैं जिसे हम present tense कहते हैं, जब प्रेजेंट मतलब आज। हम फ्यूचर की भी बात करते हैं, फ्यूचर का मीनिंग होता है जो फ्यूचर में होने वाला है। और हर एक tense की चार चार डिविजन्स है, जैसे कि प्रेजेंट की चार डिवीजन है, present indefinite, present continuous, present perfect tense and present perfect continuous. ऐसे ही पास्ट की भी और फ्यूचर की भी। और आज जो प्रेजेंट हम tense देखने वाले हैं, इसका भी जो फर्स्ट पार्ट है that is present indefinite tense. तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हम इसे पहचानेंगे कैसे या हम इसे यूज कैसे करेंगे। देखिए, जब हम हिंदी में बात करते हैं तो हम कहते हैं कि वो ये काम करता है, वो खाता है, वो पीता है, वो पढ़ता है। जैसे जब हम किसी की हैबिट्स बताना चाहते हैं या किसी की रेगुलर को रूटीन बताना चाहते हैं तो हम present indefinite tense को यूज कर लेते हैं। जैसे मैं ये कहना है कि वो English स्टडी करता है, वो English स्टडी करता है, वो अपने पेरेंट्स के साथ खाना खाता है, वो अपने पेरेंट्स के साथ खाना खाता है। तो इन सारों के सेंटेंसेस में जो वर्ब है, जो क्रिया है, उसके साथ ता है लगता है, ता है, ती है, ते है, ये लगते हैं। जैसे खाता है, पीता है, सोता है, गाता है। तो ये हमने ये सीखा है कि present indefinite tense में क्या होता है। तो सबसे पहले ये देखिए, हमें अगर इन्हें English में हमने बनाना है तो उसकी पहचान कैसे की जा सकती है, ये हमने ये सीखा है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि हम इसे बनाएंगे कैसे English में। देखिए, इसको बनाने के लिए सबसे पहले जो बंदा काम कर रहा है उसको सबसे आगे लगाना पड़ता है, उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं, उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। सब्जेक्ट यानी कि जिसके बारे में बात हो रही है। सब्जेक्ट मैं हो सकता हूँ, तुम हो सकते हो, वो हो सकता है, वो हो सकते हैं, राम, श्याम, ये चेयर, ये सब्जेक्ट हो सकते हैं। उसके साथ हमने वर्ब लगाना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और उसके साथ हमने ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट को लगा देना है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके साथ ऑब्जेक्ट को हमने लगाना होता है। तो अब अगर हमारे पास subject he, she and it हो, अगर हमारे पास सब्जेक्ट क्या है, ही, शी एंड इट है, तो हम उसके साथ में जो वर्ब है उसके साथ अगर हमारे पास ही she subject क्या है, ही she it है, तो उसके साथ जो वर्ब होगा उसके साथ हम एस लगाएंगे, ई एस लगाएंगे या आई ई एस लगाएंगे। तो ये हमने आज सीखने वाली चीज़ है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर सब्जेक्ट क्या है, यानी कि ही she it के बारे में बात हो रही है, तो उसके साथ जो वर्ब यूज होगा उसके साथ एस लगेगा, ई एस लगेगा या आई ई एस लगेगा। मोस्टली हर एक बुक में या नॉर्मली वीडियोस में ये बताया जाता है कि एस या ई एस लगता है, बट किसके साथ ई एस लगेगा, कौन से ऐसे वर्ब्स हैं जिसके साथ ई एस लगेगा, किसके साथ हम एस लगाएंगे, किसके साथ बाई लगता है, ये यूजुअली नहीं बताया जाता। तो हम आज ये भी सीखेंगे। देखिए एस तो हम लगाएंगे ही लगाएंगे, बट ई एस किसके साथ लगाएंगे? जब लास्ट में एस यूज होता है, जब लास्ट में क्या यूज होता है, एस यूज होता है, तो उसके साथ ई एस लगता है। जब ओ यूज होता है लास्ट में तो उसके साथ भी ई एस लगता है। हम उसकी इनकी एग्जाम्पल्स करेंगे। जब लास्ट में सी एच लगता है, लास्ट में सी एच लगता है तो उसके साथ भी हम ई एस लगाएंगे। जैसे वॉच, वॉच, तो वॉच लगता है, तो अगर वॉच लिखा जाता है, जैसे कि हमने ये वॉच लिखा है, तो उसके लास्ट में सी एच लगा है, तो इसके साथ हमने ई एस का यूज करना है। या हमारे पास एस एच भी हो सकता है, या जेड हो सकता है, या एक्स। तो अगर वर्ब के साथ ये वाले लेटर्स लगे हैं तो हमने क्या करना होता है, हमने लास्ट में इनके ई एस लगाना होता है। और आई ई एस कब लगता है, आई ई एस कब लगता है, जब लास्ट में एक कॉन्सोनेंट है, जब वर्ब में क्या है, एक कॉन्सोनेंट है और कॉन्सोनेंट के बाद वाई आ जाता है। हम एग्जाम्पल कर लेते हैं। जैसे हमारे पास है study, study S T U D Y. जैसे हमने ये देखा है कि हमने, हमारे पास वर्ड है स्टडी, वर्ड है स्टडी, तो उसके बाद हमने क्या किया है, लास्ट में बाय था और उसके पहले एक क्या था, कॉन्सोनेंट था जो कि एक डी है, जो कि डी है, तो हमने वाई को रिमूव करना है। We have to remove this Y and add I E S, और हमने आई ई एस को ऐड करना है, जैसे कि हमने यहाँ किया है। तो हमने ये जो बेसिक रूल्स है उसे सीखा है। तो हम ये देखेंगे कि अगर हम पॉजिटिव में सेंटेंस बनाते हैं कि कोई बंदा कोई काम करता है, खाता है, पीता है, उसके लिए हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस का, उसको हम अफर्मेटिव सेंटेंस कहते हैं। और जब हम ये कहते हैं कि कोई बंदा कोई काम नहीं करता है, उसे हम नेगेटिव कहते हैं। और अगर हमने प्रश्न पूछना है कि क्या वो कोई काम करता है, तो हमने क्या कहना है, हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस उसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस ही बना लेते हैं। देखिए जब हम नॉर्मली कहते हैं कि कोई बंदा कुछ करता है, खाता है, पीता है, पढ़ता है, तो उससे हम, उसे हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस कह देते हैं। देखिए सबसे पहले हमारे पास सेंटेंस है कि मैं आइसक्रीम पसंद करता हूँ, तो इसमें मैं आइसक्रीम पसंद करता हूँ, इसमें सब्जेक्ट क्या है, बात किसके बारे में हो रही है, मेरे बारे में, मैं। तो मैं को हमने क्या कहा English में, मैं को हम आई कहते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट तो हमने लगा दिया, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी है। फर्स्ट फॉर्म कौन सी है वर्ब की? पसंद करना। वर्ब कौन सा है? पसंद करना। तो पसंद को मैंने लाइक कहा है। उसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है जिस पे क्रिया हो रही है। अब पसंद किसको किया जा रहा है, क्या पसंद है? आइसक्रीम। तो लास्ट में हमने आइसक्रीम का यूज किया है, तो ये बन गया कि I like ice cream, मुझे आइसक्रीम पसंद है, मैं आइसक्रीम को पसंद करता हूँ, ता हूँ, तो इसमें ता है लगा है। तो सबसे पहले subject, then verb, then object. Verb की भी हमने फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है। अगर मैं ये कहता कि वो आइसक्रीम को पसंद करता है, वो आइसक्रीम को पसंद करता है, तो मैं क्या कहता? सबसे पहले मैं वो, वो कौन है? लड़का है। सबसे पहले मैंने ही लिखना होता, ही, उसके बाद मैं लाइक्स कहता, क्योंकि ही she it के साथ हमने ये देखा है कि अगर ही she it है तो उसके बाद जो वर्ब आता है उसके साथ एस ई एस या आई ई एस लगता है। अब हमने लास्ट में ये देखा कि लाइक है, लाइक है तो उसके साथ हमने सिंपल एस लगा देनी है, क्योंकि इन ये सारे केसेस में या ये सारे केसेस के अलावा ये हमारा केस है जिसमें कि ई लगा है, तो ई के साथ अगर लास्ट में ई है तो हम सिंपली एस को लगा देंगे, तो ही लाइक्स आइसक्रीम हमारा ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट हमने ये देखना है कि हम इसका नेगेटिव कैसे बना सकते हैं। सिंपल है कि अगर ही she it है तो हम डज नॉट लगा देंगे, या अगर हमारे पास आई वी यू दे है तो हम डू नॉट लगा देंगे, बाकी सारा कुछ सेम रहेगा। किसके बाद लगाना है? सब्जेक्ट के बाद में। तो I do not like ice cream, I do not like ice cream, क्योंकि आई वी यू दे के साथ हमने डू नॉट का यूज करना। I do not like ice cream. अगर ये होता है कि ही लाइक्स आइसक्रीम, उसको आइसक्रीम पसंद है, वो आइसक्रीम को पसंद करता है, ही लाइक्स आइसक्रीम, इसका नेगेटिव होता है he does not like ice cream, he does not like ice cream, क्योंकि हमने ही she it के साथ डज नॉट का यूज करना है। अब हम ये देखते हैं कि अगर इसका इंटेरोगेटिव हो, इसका इंटेरोगेटिव फॉर्म हो तो हम कैसे यूज कर सकते हैं, उसको कैसे बना सकते हैं। अगर ही she it है तो सबसे पहले हम डज को यूज करेंगे, हम सबसे पहले डज को यूज करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। जैसे कि हमने सिंपली क्या कहना है, डू को आगे ले आना है। Do I like ice cream, क्या मुझे आइसक्रीम पसंद है, क्या मैं आइसक्रीम को पसंद करता हूँ? तो डू को हमने आगे ले आना है। अगर आई वी यू दे है, अगर हमारे पास ही शीट है तो हम डस को यूज करेंगे आगे। Do I like ice cream, do I like ice cream, और लास्ट में हमने एक क्वेश्चन मार्क लगा देना है। तो ये हमारा सिंपल आ गया। उसके बाद हम English पढ़ते हैं, हम English पढ़ते हैं। तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हमको हम क्या कहेंगे, हमको हम कहते हैं वी। हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं, तो वी स्टडी। हम क्या पढ़ते हैं, हम English पढ़ते हैं, इसलिए हमने लास्ट में English का यूज किया है, वी स्टडी English. और इसका नेगेटिव क्या होगा, नेगेटिव बनाने के लिए हमने ये देखा कि अगर आई वी यू दे हो तो सिंपली इनके साथ हम डू नॉट का यूज करेंगे, तो we do not study English, we do not study English. अगर हमने कहना है कि क्या हम English स्टडी करते हैं, तो do, do we study English, do we study English, क्या हम English स्टडी करते हैं। अगर हमने इंटेरोगेटिव का भी नेगेटिव बनाना है, या हम ये कहते हैं कि नेगेटिव का इंटेरोगेटिव बनाना है कि क्या हम English स्टडी नहीं करते हैं, तो हम सिंपली कहेंगे do we not study English, do we not study English, क्या हम English स्टडी नहीं करते हैं। Do I not like ice cream, तो सब्जेक्ट के बाद हमने नॉट को प्लेस करना है। वो क्रिकेट खेलता है, वो क्रिकेट खेलता है, तो वो को हम क्या कहेंगे, ही, क्योंकि वो खेलता है इसलिए वो लड़का है, ही। उसके बाद हमने ये देखा है कि प्ले का यूज हुआ है तो इसके साथ एस का यूज होगा। अब हमने ये देखा था कि लास्ट में अगर वाई हो तो हम आई ई एस लगाएंगे, लास्ट में अगर वाई हो तो हम वाई को काट के आई ई एस लगाएंगे, पर हमने यहाँ वाई को नहीं काटा है, हमने सिंपली एस का यूज किया है। क्यों? क्योंकि इसके पहले एक वाई के पहले कॉन्सोनेंट नहीं आता, वाई के पहले एक वावल है जो कि ए है, इसलिए हम सिंपली ऐड करेंगे एस को। तो ही प्लेज क्रिकेट, ही के साथ जो वर्ब है उसके साथ हमने सिंपली एस लगाया है, वो क्रिकेट खेलता है। नेगेटिव बनाना है क्योंकि ही का यूज किया है, इसलिए डज नॉट का यूज करेंगे, he does not play cricket. But उसके बाद जो प्ले है वो प्ले ही रहेगा, उसके साथ हमने एस यूज नहीं करना है। हम ये नहीं कहेंगे कि we does, he does not plays cricket, हम वैसे नहीं कहने वाले, हम सिंपली कहेंगे he does not play cricket, क्योंकि हमने एस ई आई एस का यूज यहाँ डू के साथ कर लिया है। तो इंटेरोगेटिव बनाना है does he play cricket, does he play cricket, क्या वो क्रिकेट प्ले करता है। तो ये देखिए हमने इंटेरोगेटिव बनाने के लिए, प्रश्नवाचक पूछने के लिए हमने डज को, do and does को हमने आगे लाना होता है। डज ही प्ले क्रिकेट, अगर हमने ये कहना है कि क्या वो क्रिकेट प्ले नहीं करता है तो हम कैसे कहेंगे? सिंपली कहेंगे does he not play cricket. हमने सब्जेक्ट के बारे में, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देना है। नेक्स्ट है ही स्टडीज English, वो English पढ़ता है, वो English पढ़ता है। तो वो की बात है तो हमने ही कहना है, तो ही के साथ जो वर्ब आने वाला है उसके साथ हमने ऐसे या एस या I S लगाना है। तो ही स्टडी नेक्स्ट होना था, तो स्टडी के बाद क्योंकि स्टडी में क्या होता है लास्ट में डी के बाद वाई लगता है, तो हमने, हमने ये रूल देखा है कि लास्ट में वाई हो उसके साथ उसके पहले कॉन्सोनेंट हो जो कि यहाँ डी था, तो हमने वाई को रिमूव करना है, उसके साथ हमने I S लगा देना है। तो हमने एग्जैक्टली वहां यही किया है कि he studies English, he does not study English, he does not study English. हमने यहाँ स्टडी को ऐसे ही रहने दिया है, वो English नहीं स्टडी करता है। Does he study English, does he study English, क्या अब English स्टडी करता है? अगर ये कहना है कि क्या वो English स्टडी नहीं करता है तो हम कहेंगे does he not study English, does he not study English. Next है ईशांत गाना गाता है, तो सबसे पहले ईशांत हमने यूज करना है, उसके बाद ईशान क्या करता है, गाता है, तो उसके साथ हमने सिंग का यूज करना था। बट क्योंकि ईशांत क्या है, एक लड़का है और थर्ड पर्सन है, उसके लिए हम English में क्या कहते हैं, ही। तो ईशांत ही है, इसीलिए इसके साथ जो वर्ब होगा उसके साथ हम एस लगाएंगे। Ishant sings a song, Ishant एक थर्ड पर्सन है और सिंगुलर है, या हम सिंपली कह सकते हैं कि ईशांत एक ही है, तो Ishant sings a song, Ishant does not sing a song, Ishant does not sing a song. Does Ishant sing a song, क्या ईशांत गाना गाता है? नेक्स्ट हमारे पास है they help the poor, they help the poor, वो गरीब की मदद करते हैं या वो गरीबों की मदद करते हैं। तो हमने पुअर के साथ यहाँ द लगाया है, द क्यों लगाया है इसके लिए हमने अलग से वीडियो बना रखी है द पे, वो आप जाकर देख सकते हैं। बट फिलहाल हम यहाँ tenses सीख रहे हैं, तो वो करते हैं दे, दे यानी कि वो थर्ड पर्सन एंड प्लूरल, बहुत सारे लोग हैं, दे क्या करते हैं, हेल्प, तो हमने सिंपली हेल्प लगाया। इसके साथ हमने एस नहीं लगाना है, क्यों नहीं लगाना है, क्योंकि आई वी यू दे के साथ हम एस का यूज नहीं करते।
They help the poor, they do not help the poor, वो पुअर की मदद नहीं करते। They do not help the poor. Do they help the poor, क्या वो गरीब की हेल्प करते हैं? अगर यहाँ होता कि रानी गरीबों की मदद करती है तो रानी हेल्प्स द पुअर, तो हमने हेल्प्स कहना था क्योंकि रानी शी है, रानी शी है, she helps the poor. They, Rani does not help the poor, does Rani help the poor, does Rani not help the poor. तो हम इट कैसे यूज कर सकते हैं? जैसे कि हमने ये सीख लिया ऑलरेडी पिछली वीडियोस में कि इट हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, इट हम किसी नॉन लिविंग चीज़ के लिए यूज करते हैं। जैसे हम किसी गाड़ी के बारे में बात करें तो उसके साथ हम इट यूज करते हैं कि ये बहुत जल्दी भागती है, it runs very fast, it runs very fast. तो रन के साथ हमने एस लगाया है क्योंकि इट की बात हो रही है, ही she it में से इट की बात हो रही है, तो it runs very fast. Negative होता it does not run very fast, interrogative होता does it run very fast, does it run very fast. तो आई होप आपकी अभी तक कोई भी जो डाउट होगा वो सारे क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपके मन में, दिमाग में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस कोर्स को अपने दोस्तों, भाई बहन एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए और कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब टू द चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for watching the video.